गुड मोर्निंग आज हो गया है तिन दिन तिसरा दिन आज तिसरा चैलेंज स्टार्ट हो गा तो अभी बज रहा है नो और अभी जाके जल जल ब्रास करके रात का तो खाना खाई ने थे ऐसे ही सो गय थे अभी जा रहे हैं चावल बनाएंगे और कल जो सामने मशली बनाए थे वही खाके ओफिस जाना पड़ेगा आज ओफिस है I hope करवला वीडियो आपको पसंद आया होगा आज भी इंट्रेस्टिंग बनाने कोसिस करें 100 डेट चैलेंज का ये मोरा थिसरा दिन है I hope प्लूचरा दिन का ब्लोग आपको पसंद आया होगा आज देखते हैं आज क्या होता है एस पेस्टिक है तिसरा दिन है सोरी तिसरा दिन तो अभी बरतन धो लेते हैं बरतन भी सब रखता हुआ धेर सारे रात में तो खाना भी नहीं बनाये थे वही दिन वदा बरतन है तो अभी दोड़ा भाखा रहा है लेकिन सिम्टम है फटनेगा फट सकता है ओ भाई नीचे जाओ अभी दूद गिर जाता देखो तरह इसको उठा देते हैं यास जोग किया चावाल भी गराम कर देते हैं उसके बाद जब पानी गराम हो जागा तब जाके चावाल चले नहीं बनाएंगा और लेड़ी लेट हो रहा है तो आम खा लेते हैं इसले पाले इसको का ताव करना परेगा याँ आम खाने में बड़ा मज़ा आता है देख रहा है विनोद आम खाने में बहुत टेस्टी लग रहा है जी भी याँ बात तो सहीय बोल रहा है आज मोसाब अच्छा नहीं लग रहा है कल का जी दूद था अभी गरम कर रहा है रात को भूल गए थे अरे सोबे तक पता ही नहीं चला बारे बज़े अच्छे हम सुचे दूद गरम करके पी रहेंगे लगिन रात में पीने से क्या हो जाता है गया समक हो जाता है देखते हैं फटता है कि मैं दूद्ध खराब हो गया चाहा कि खराबना हो तो बेडेटर था काउव मिल्क भाई फटना नहीं हो दूद प्लीस भाई प्लीस प्लीस उड़ाय दोफ लेफ पे गरम करेंगे दोद को जली अली हो रहा है यह कड़के जाना पड़ेगा ठीक है चाबाला भी चड़ा दिया खाना नहीं भी खाएंगे चलेंगे लेकिन आफेज आना बहुत जरूरी है ठीक है तभी जाड़े है नहां लेंगे अब इसके लिए जली अली निकलना पर रहेगा ठीक है कि अब फिस जाने वाक्त बहुत भागदोर हो जाता है तो जली अली खाना खाके ऑफिस जाना पर रहा है देख रहा है भी नो कितना जली अली रेडियो करके ऑफिस जाना पर रहा है मचली खाने में तो बहुत अच्छा लग रहा है सोचे थे रोटी में बना करके खाएंगे रात को लेकिन सुए ही रागे एक्चुली क्या था ना परसो रात को सुए नहीं थे और वीडियो एडिटिंग करते खरते नीद ने आया आए तो सुएंगे नीदी ने आया इसलिए कल साम में पूरा नींद आ गया स्लिपिंग साइकल कंप्लीट हो गया अब कि अब इसके लिए निकल गया है देखिए मोसम कितना लग रहा कभी बाडिस हो जाएगा तो फाइनली ओफिस आ गया है और आज ही प्यम कि सन का पैसा आने वाला है और यहाँ पे मेरे कस्टमर को साब काट लिया है और वो इतना डेडिंग है कि सापको ही मार दी हमारे जैसे आदमें बेहोस हों। लेकिन इतना डेटिंग आदमी कहु का लोग होता है आप लोग विश्बास नहीं करेंगे इतना डेर्डिंग नहीं होता है यह मनना परेगा कि ऐसा स्टोरी हम गौ में बहुत बार सुने हैं कि वो काड़ दिया थे से सिकल होता है उससे काड़ देता है इतना डेरिंग एक बार हम हमारे पास सांप आ गया था हमारा दिल धक धक कर रहा तक लग रहा था हमारा चला जाएगा प्राण लेकिन इंस्पारिंग आदमी होता ह है गआं के लोग कम पर लिखिए हैं तो लेकिन ज़्यादा डैरिंग होता है जिगर होता है सारी लोग पादालिखा होता लेकिन जिगर एक्दम नहीं रहता है निल मटे सनल ओं तो पियाम किसान का भी यह काड़ है see withIm कि सब्रहा आया एकने क्योंकि आठहरा तारीक को अभी प्याम के साल का प्रेसा अभी तक आया नहीं है अभी 18 बज रहे भी voitर डिविजनल ओफिसद से बारवत ब्रेसा ईवार्थ कि सुकनिया समर्दिय안 ख़ूलना है । सिर्फ लड़की के लिए खुलता है एक साल स offers लेकर 10 साल के लड़की के लिए खुलता है तो आप लोग जो भी बस्देपूर बच्चीपूर मोटा घाट जंगीपूर दुलालपूर जिस एडिया का भी लोग है आप लोग आपके घर में अगर चोटा बर्चा है लड़की है हमारा वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज आ करके खोलिए इसमें 8.2 परसेंट क्वाटरली कंपॉर्ण इंट्रेस्ट मिलेगा मतलब इंट्रेस्ट को भी इंट्रेस्ट आपको मिलता रहेगा और बहुत ही अच्छा एकाउंट है सिर्फ लड़की के लिए है और गवर्मेंट का कहाना है संड्रल गवर्मेंट का की पूरे गाउं को सुकरन्या स समर्दी गाउं बनाला है मतलब जहां पर लड़की सब है उन लोगों को फाइदा पहुंचाला है रेट ओफ इंट्रेस्ट ज्यादा है क्योंकि इतना इंट्रेस्ट किसी भी दूसरे एस्किम में नहीं है 8.2% टैक्स प्री है 250 रुपिया से एकाउंड खुलता है में जो डॉकमेंट से लगता है इसी में लोगों को कन्फिजन होता है उसमें क्या है कि बच्चा का अधार का लगेगा बर्स सर्टिफिकेट का जिरोक्स लगेगा दो फोटो लगेगा गारजन का अधार का जिरोक्स और दो फोटो लगेगा यानि बच्चा और गारजन दोनों का अभर का लगेगा बच्चा का अभर सर्टिफिकेट अगर गारजन का अधार पेल काड़ लगेगा अधो दो फोटो लगता है 250 रुपिया लगता है कौन खोलने के लिए और मिनिम्म डिपोजिट एक साल में 1000 क कीजिएगा और मैक्सिमम डेड़ लाग के बीच कीजिएगा इससे ज्यादा नहीं होगा और कम करेंगे तो 50 रुपिया फाइन लगता है यही टार्मेंट कंडिशन है 15 साल तक लगातार जमा होता है और 6 साल उस पैसा को होल्ड कर करकते हैं सरकार तो आपको कंफिजन होगा है तो डारेक्ट 15 लाग के आसपास ठका मिलेगा तो इस तरह का वेनिफिट है आप लोग आकर के अकॉन खुलिए ठीक है और कोई भी कंफिजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर हमें कॉल भी कर सकते हैं अगर लगता करना है तो कॉल कर सकते हैं ठीक है अभी अधियल ही जाना पड़ेगा हमें फिल्ड विजिच करना पड़ेगा क्योंकि शुकान्या समर्द्य अकॉंट एकॉंट खुला नहीं है ज्यादा ज्यादा एकॉंट खूलना है ठीक है बहुत जवर्दस तरीके से टार्गेट दिया हुआ है तो तो खुलना ही पड़ेगा बच नहीं सकते हैं और इसे भी सुकन्या समर्द्य अकाउंट बहुत अच्छा अकाउंट है लेकिन लोग के लोग को इतना जागरूप नहीं है इसलिए नहीं आ रहा है अज इसको बोलते हैं उसका अधरकार नहीं है तो सबसे बड़ा प्राब्लेम यही है कि जल्दी सकार करके फिर जाना है कि इसमें काम वेगिया है आप चलते हैं और्किल्ड में देखते हैं कि कहां पर ये सुपन में हो जब जहां कि यहां पर बहुत ही अच्छा है आप लोग फुल सकते हैं यहां पर जा रहे हैं यहां पर बहुत ज्यादा पॉपलेशन इसके अंदर यहां पर जाएंगे अभी सुकनिया समर्दी अकाउंट के बारे में समझाना परेगा तब जाके लोग खुलेगा समझाने के लिए भी जा रहे हैं दो बस करते तालीस मिनट हो गया है देखते कितना खुलता उसके बाद चले जाएंगे घर इधर ही रहते तो वह जो घर दिखाई दे रहे हैं आपको उसी घर में रहते थे पहले आप नहीं रहते हैं तो आए हैं अभी और सुकनिया कुछ लोग ओफिस आना ही नहीं चाता है कुछ जानते भी है तो ओफिस नहीं चाते हैं कुछ लोग क्या है जानते हैं उसके पास अधरकार नहीं है तो अभी क्या पहले अधरकार नहीं लगता था सुकनिया अकॉंट में अभी अधरकार लगने लगा है तो अधरकार अभी मेंडेटरी कर दिया धर काड़ बर्च साटिफिकेट फिर गारजन का धर काड़ फिर पैन काड़ तो इतना सारे डॉकमेंट्स देने में लोग कतराते हैं नहीं देना जाते इसलिए इस तरह सा लेंदी प्रोसेस हो जाता है हम लोग को भी एकाउंट खुलने में तरह से हमेरे लाइख में मेरे खाली सुकन्या शुकन्या सुकन्या समर्धी अकाउंट खुलना चाहिए लड़की लोग के लिए लेकिन लोग खुलने नहीं आता है ते क्या कर सकती तो फाइनली खाके थोरा सा रेस्ट करने आया है एक्चली आज कुछ ज्याधा ही हेक्टिक दे था कुछ ज्याधा ही काम हो गया ओफिस का भी काम प्लस अकन्या समर्द्य अकाउंट के लिए फिल्ड वर्क में जाना पड़ा कभी कभी ऐसा करना पड़ता है बहुत चार साल मे पहली बार हम फिल्ड वर्क में 2020 में गए थे कुछ दिन इस बार जाना पड़ा क्योंकि सुकन्या के लिए लोग आई नहीं रहा दूप में नहीं आ रहा है आएगा तब तो बोलेंगे तो एकाउंट खुलेगा आता ही नहीं है इसलिए हमें जाना पड़ा तो टोटल टोट मेडिया पर नहीं आना चीए हर चीज को सोशल मेडिया पर दिखाया नहीं जा सकता है ठीक है कि तख लिखा हुआ है इसाफ किसे साथ तो फ्रेंड अभी पहुंच चुके हैं बॉलीवूड एक्टर सुसान सिंग जी की राजपुत की धर पे इस सुसान सिंग राजपुत का हमको देखता था बहुत रहने लगता है और देखते हैं तो बहुत ख़राब लगता है इसलिए बात ही नहीं कर रहे थेल दो आज बात की जी तो इस राजपुत की वहाँ अकेले हम भी यहां अकेले हैं जब उसको आई पेड़ पे कार्टून सुनाए कार्टून का बास सु अपकट जिए गया राजा ब्लॉट्स के लाइफ में क्या चल रहा है राजा ब्लॉट्स का जो लाइफ में पहले इतना अचा फुसी-फुसी वीडियो बनाता था रिल्स बनाता था इ warto video long video सब्सक्राइक विडियो बना रहा था लेकिन और की हो ममी पापा देख्या रहा है बहुत खडाब लग आख तुक्षै, हमारा वीडियो स्पापा को देख्के लग रहा है। कि लगता तो है फट सकता है फिर भी गरम करके एक वर देखते हैं कि अधा नहीं वैसे भी कल नहीं दूद का कोई इस्तिमाल हुआ है नहीं चाय पीए सिर्फ इसे ही रखा रगया अभी गरम करके देखते हैं क्या होता है कि दूद गरम करके देखते हैं अगर तो उसमें चीनी मिलाएंगे और उसको खा लेंगा नहीं फटा तब तब ही चाय बनाएंगे चाय बना करके ब्रेड है उसमें खाएंगे देख रहा है विनोद कैसा बैचलर लाइफ लेना पर रहा है हमारा टीवी कैसे बंद हो गया उधर हमारा आइपेड चल्गा अभी चाय बनाएंगे अभी क्या हुआ चाय पात्री दे दिये लेगिन क्या हुआ कि चीनी चीनी को जगा पे नमक दे रहेते हैं और जैसे सेखाने वाले देगा रही तो नमक है यह हैं चीनी इसको इसमें डालेंगे खूब बढ़ियां लोता है पड़ कैसा लगता है आप करके बोलिएगा ठीक है और भी जादा जादा इंप्रूमेंट होगा बस अभी चल रहा है जैसे चल रहा है देख रहा है अब इनों कैसे कैसे इस्टगल करके वीडियो बनाना पर रहा है तो आप लोग लाइक कर दीजेगा ठीक है हमारा चाई बन रहा है और इसको थोड़ा सा फ्लेम हाई कर देते हैं क्या पता ही फट गया काभी नहीं पटा है चलो बचा होगा है देखो वो दिखिया हमारा वीडियो चल लाए उदर टीवी पर पन में सोचते थे कि कास हम भी एस्टार होते हमारे पीछे भी मेडिया वगर सब भंता सरसव सरव ससव घ्री ऐसा कुछ भी नहीं कर पाएगा सिंकर बनना चाहँ लेकिन वो भी नहीं होए कुछ भी यह व कि अब तुम ही हो जन्दझी हो तुम ही हो ऑच है नी भी मेरा दार्द भी मेरी आस की अमच時間 तेरे लिए इजिया मैं खुद को जो यूं दे दिया है तेरी वफा ने मुझे को समाला सारे गमों को दिल से निकाला मैं जो लुट भी गया तो वजूद तेरा सदा तुझ में रहे जिन्दा क्योंकि तुम ही हो अब तुम ही हो जिन्दगी अब तुम ही हो चैन भी मेरा दर्द भी मेरी आस की अब तुम ही हो आप सभी सब्सक्राइब और को ये मेरा गाना डेडिकेट था ठीक है आप लोग हमारे चैनल पैसे ही सब्सक्राइब करके रहिए वीडियो देखते लिए हमें थोड़ा बहुत पैसा होगा हम करोरपती बन जाएंगे थोड़ा बहुत आप लोग को भी हल्प कर देंगे ठीक ह सब्सक्राइब करते हैं यह तकरीब आट सो चालीस वाट बिजली परती घंठे के सब्सक्राइब सब्सक्राइब करते हैं अब इक वीडियो बना रहे थे मतलब डैर टन का जो एसी है उसका जो बिजली विल कितना आएगा नहीं आएगा थिया फाइब स्ञेक तो देखिए मंदर स्टार का ले सबूप्या एक में ने काजता है तो बिजली विजली विल का मुच्oras सकता हर मेने बिजली भी ला जाता है ठीक है तो ये बाज किया है 23 बाज कर 42 मिनट और विडियो सूट विडीट विडीट में टाइम चला गया हुआना खाना भी आज नहीं बना है तो लेकिन आज सोईंग नहीं आज तो कुछ तो खाके ही सोईंग है हमारे पास आम है उसके बाद म मुड़ी है और मचली है त्लीजम रखा हुआ है जाते हैं मुड़ी मचली दूद भी रखा हुआ है आम भी है ठेट सारी चीज़ रखा हुआ है नोटी बनाने के लिए टाइम नहीं है रात में कौन खटर कुटर करेगा तो ऐसे ही खालेते हैं देखिए वहां पर दूद भ का लगें प्रेंद चाहे ठुरा सा ही दूध कर अपला हला तो मचली और मूधी खाले तो मुड़ी है है चफिक अरविट डिखा ते है आप हरा करी ना देखाते हैं पिकल很 Χली आम है और हमारा मूबी कि खाना कसा है जादा दिर तक देखते नहीं है 10 15-20 मनट बहुत हो गया कि सबस्जाद हम पो अच्छा लगता हूं कि दिल को सुगोन मिला खाना खाने के बाद देखते हैं क्या करते हैं ठीक है काम तो बहुत सारे चीज रुका हुआ है अग्रेश सरकार ने जन्ता को अफीन चटा रखी है हम चार्ट रहे हैं अधिक अधिक रहे हैं अधिक खता लिख रहे हैं सोने कोशिस के नीद नहीं आया तो इसलिए सुचे एक खता लिख लेते हैं कि अग्जाट एकांट खता लिख रहे हैं एकांट खता लिखना बाग नी था तो अभी लिख रहा है तो आज कब लोग यहीं खतम कर देते हैं गुड़नाइट सुने का ताइम आ गया है जा रहे शुएंगे नीन भी तो नहीं आ रहा है कि अज़िए फिर कल से एक कुछ नहांनया करेंगे दिरे-दिरे-दिरे क्योंकि देखो ब्लोग सुट करने से कुछ-कुछ मोटिवेशन होता है जो चीज़ हम पहले रहे थे आभी नहीं कर रहे हैं तो अब फिर सब चीज़ करेंगे ठीक है तो आगे दिरे-देरे आपको ब् स्टार्ट होगा तो चौथा दिन का चैलेंज स्टार्ट होगा कल ठीका बाइब गुड़नाइट टेक केर कैसा ब्लोग लगा बताइए रिकोमेंट करके